Hello friends, welcome to my channel. महंगे से महंगा कलरफुल बेडशीट आप कॉटन की खरीद के लाते हैं और तीन से चार धुलाई के बाद उनका कलर डल हो जाता है और इस कदर डल हो जाता है कि लगता है कि ये दो से तीन साल पुराना है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि कॉटन की कलरफुल बेडशीट को किस तरीके से वॉश करें कि उनका कलर एक तरीके से vibrant बना रहे और हमेशा की तरह वो जब भी हम उनको प्रयोग करें वो नया दिखे। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है sangamshukla और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आप देखिए, ये कॉटन की कलरफुल पिलो कवर है। आज के टाइम में जब भी आप डबल बेडशीट लेते हैं तो दो पिलो कवर कम्प्लीमेंट्री आपको मिलता ही है, या कम्प्लीमेंट्री समझें या उसके साथ। ये दूसरा पिलो कवर है, कलरफुल है, और ये डबल बेडशीट है जो पूरे के तरीके से कलरफुल है और एक बार भी ये वॉश नहीं हुआ है। और ये सिंगल बेडशीट है, ये भी पूरी तरीके से कलरफुल है, कॉटन का है। तो इन चार कपड़ों को हम वॉश करेंगे बाय हैंड और इसमें Step-by-Step क्या chemical लग रहा है, किस तरीके से किया जा रहा है और इस विधि को आप अपनाएंगे तो उम्मीद कर रहा हूं कि आपके जो कलर कॉटन की बेडशीट है इनका कलर vibrant बना रहेगा और जो डल होने की समस्या है वो दूर हो जाएगी। तो आइए इस वीडियो में पहले थोड़ा सा प्रैक्टिकल सेशन को समझ लेते हैं और ख़ास तौर से इस वीडियो में मैं ammonia chemical के बारे में बात करने वाला हूं कि ammonia chemical को आप किस तरीके से वॉशिंग की रूटीन में लाएंगे तो कलरफुल कपड़ों के लिए एक वरदान साबित होगा। तो फ्रेंड्स, बने रहिए इस वीडियो पे और इस पूरी प्रक्रिया को समझिए। तो फ्रेंड्स, आप देखिए, मैंने एक बकेट में पानी लिया है, सिंपल ये नॉर्मल पानी है, ठंडा है। और इस बेडशीट को हम कैसे वॉश करेंगे बाई हैंड, इसका हम डेमोन्स्ट्रेशन आपको दे रहे हैं। तो सबसे पहला काम है कि ये कपड़ा हमने ख़रीद तो लिया है लेकिन हमें पता नहीं है ये कलर छोड़ेगा कि नहीं छोड़ेगा। तो नॉर्मल पानी में ही हमने इसको भिगोया और इसको हम देख रहे हैं कि कलर ये इसका फास्ट है या कलर छोड़ेगा। तो अभी इसके हिसाब से ये दिख नहीं रहा कि ये कलर छोड़ेगा। एक टेस्टिंग ये इस, इस कपड़े की हो गई। ये दूसरे तरह का एक बेडशीट है, इसको भी हम चेक कर लेते हैं कि ये कलर छोड़ेगा कि नहीं। मग इसलिए ले रहा हूँ कि इसमें हमें दिखेगा, क्योंकि ये बाल्टी रेड कलर का है, हो सकता है कलर पता ना चले। तो ये भी कलर नहीं छोड़ रहा है, मतलब थोड़ा बहुत कह सकते हैं, लेकिन उसको नहीं समझेंगे। तो सबसे पहले हमें जो इसमें डालना है, क्योंकि हर जगह लिक्विड डिटर्जेंट अवेलेबल नहीं है, तो मैं ये Detergent Powder ले रहा हूँ। चार कपड़े के हिसाब से मैंने एक स्कूप ये Detergent Powder लिया है।
क्योंकि Detergent Powder से ही केवल वॉश करने से दिक्कत ये होती है कि उसमें कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो कलर को ख़राब करते हैं। तो उसको बैलेंस करने के लिए अभी देखिए मैंने थोड़ा सा टेक्सटाइल ग्रेड का Baking Soda लिया है और Baking Soda को आपको अपने वॉशिंग के रूटीन में, चाहे आप हैंड वॉश कर रहे हो या वॉशिंग मशीन में कर रहे हैं, आपको यूज़ करना ही चाहिए। और ये घर वाला जो खाने वाला सोडा है, नाम तो वही है मीठा सोडा या, बट उसको नहीं यूज़ करना है। आप कोशिश करिए टेक्सटाइल ग्रेड का लाने के लिए, वो आपको सस्ता भी मिलेगा और वो काम भी बढ़िया करेगा। घर वाला मीठा सोडा जो खाने में प्रयोग होता है वो महंगा मिलेगा और वो काम भी नहीं करेगा। और ये ऐसी चीज़ है कि मल्टीपर्पज़ है, आप रंगीन कपड़े में डालिए, वाइट कपड़े में डालिए, बर्तन धो रहे हैं वहाँ पे यूज़ करिए, कहीं भी यूज़ करेंगे इसका लाभ के सिवा कोई नुकसान नहीं होगा। आप थोक में 10 किलो 5 किलो जब आप कहीं से भी खरीदेंगे तो आपको सस्ता ही मिलेगा। ये मैंने ये दो चीज़ मैंने डाल दिया। और जो सबसे तीसरी चीज़ है जिसके बारे में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, जिसको डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए, ये देखिए लिक्विड ammonia है, इसको Liquor Ammonia भी बोलते हैं और ये तकरीबन 25% का मार्केट में मिलता है। बट इसकी एक डिमेरिट है कि थोड़ा सा ये बदबू करता है, बट कपड़े धुल जाने के बाद, खंगाल देने के बाद वो बदबू दूर हो जाता है। ये देखिए मैंने 100 एम एल Liquor Ammonia लिया हुआ है, या ये कहें इतना ही इसमें था। और इस रंगीन कपड़े में डायरेक्ट नहीं डाला जाता है कपड़े पे, हाँ इस तरह से घोल करके जब डालेंगे तो ये कलर ख़राब नहीं करेगा, मैल को भी हटाएगा और अच्छे तरीके से कलर को फिक्स करेगा। पानी में मिलने के बाद ये थोड़ा सा बदबू पैदा करता है, बट उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये सबसे शॉर्टेस्ट प्रक्रिया मैं बता रहा हूँ करने के लिए। तो आप केवल डिटर्जेंट में वॉश करके फिर आप ammonia डाल सकते थे अलग से खंगालने के लिए, लेकिन वो प्रक्रिया थोड़ा लंबा हो जाता है। जब इस पानी से डाइल्यूट हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो वॉशिंग मशीन में भी आप इसी प्रक्रिया को अपना सकते हैं। हाइड्रोजन पेरोक्साइड अलग प्रक्रिया है और ये अलग प्रक्रिया है, लेकिन ये मेथड हाइड्रोजन पेरोक्साइड से कम खर्चीला है। आप इस तरह डालेंगे कपड़े का कलर ख़राब नहीं होगा, इवन कपड़े का कलर और ज़्यादा फिक्स होगा और चमक इसकी बनी रहेगी। अंदाजे से आपको वाटर लेना है, कितना पानी आपको चाहिए कपड़े को डुबाने के लिए।
समय के साथ हर चीज़ में बदलाव ज़रूरी है, चाहे कपड़े की वॉशिंग हो, चाहे पढ़ाई हो या भोजन बनाना हो। परिमार्जन ही जीवन का लक्ष्य है। धीरे धीरे हमें नई नई चीज़ों को अपनाना चाहिए, क्योंकि जो चीज़ आज से 20 साल पहले सही थी आज उसको सही नहीं माना जा रहा है। इस तरह से हमने इसको सोक कर दिया है। आवश्यकता अनुसार आप 15 से 20 मिनट, 30 मिनट इस तरह से आप सोक कर दीजिए। ये कोशिश करिए जो आपने Detergent Powder डाला है वो अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। ये मान के चलिए कि एक बकेट अगर आप पानी ले रहे हैं तो 100 एम एल ammonia, Liquor Ammonia आपको लेना है। इसी तरीके से अगर आप वॉशिंग मशीन में कर रहे हैं तो 20 लीटर का रेशियो रखिए, 20 लीटर पानी में 100 एम एल आप डालेंगे, डिटर्जेंट के साथ मिक्स कर देंगे और 10 से 5 मिनट सोकिंग करिए और वॉशिंग मशीन में खंगाल दीजिए। अगर आपके पास एसिटिक एसिड है तो सबसे लास्ट वाले साइकिल में एसिटिक एसिड का प्रयोग कर सकते हैं, नहीं है तो आप इस प्रोसेस को स्किप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने प्रोसेस समझ लिया। अब नॉर्मली 10-15 मिनट या 20 मिनट के बाद इसको आप हाथ से जिस तरीके से आप हम लोग धोते हैं कपड़े को उस तरीके से वॉश कर लीजिए, खंगाल लीजिए। और सबसे ज़रूरी बात, डायरेक्ट सनलाइट में आपको नहीं सुखाना है, आपको हमेशा शेड में सुखाना है। धूप की जो इफ़ेक्ट है वो वहाँ पे हो, लेकिन डायरेक्ट इसके ऊपर सनलाइट न पड़े, धूप न पड़े, तो आपके रंगीन कपड़े जब तक आप प्रयोग करेंगे अच्छे बने रहेंगे। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये वीडियो आप लोगों के लाभदायक होगा। और ये कपड़ा जब सूख जाएगा तो मैं आपको दिखाऊंगा इसी वीडियो में भी सूखने के बाद, क्योंकि अभी मैं ये सारा खंगालने वाली प्रक्रिया दिखाऊंगा तो थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा। अब जो भी मेन प्रक्रिया थी वो मैंने इसमें कर दिया है और खंगालने के बाद, वॉश करने के बाद से हम इसको शेड में सुखा देंगे, तो बस काम ख़त्म हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप, आप अपने रंगीन कपड़ों को वॉशिंग करिए, बेडशीट हो या टी शर्ट हो, जीन्स हो, आप इस तरीके से वॉश कर सकते हैं, कलरफुल को और ज़्यादा vibrant बना सकते हैं। आपने इस वीडियो को देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, लेकिन अभी वो दिखाना बाकी है सूखने के बाद, तो मैं इसके साथ में अंत में दिखा दूंगा। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।